C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा नौ के लिए उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक नवाए उर्दू भाग एक। किताब के बारे में। नवाए उर्दू भाग एक कक्षा नौ के लिए उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक है। इस किताब में तेईस पाठ हैं और 180 सफ़े हैं। हर पाठ के साथ मुसन्निफ़ और शायर का तारुफ कराया गया है। साथ ही साथ लफ्ज़ों मानी भी दिए गए हैं। इस पुस्तक के पाठों को चार हिस्सों में बांटा गया है, नस्र, नज़्म, कता और मसनवी। नस्र में इंशाइया के लिए दो चैप्टर्स हैं, अफसाने दो हैं, मुख्तसर मजमून चार हैं और ड्रामा एक है जिसका नाम है खुदा हाफिज़। नज़्म में छः गज़लें हैं, चार नज़में हैं और एक गीत है। कता के लिए चार चैप्टर्स हैं और मसनवी के लिए एक चैप्टर है। शुक्रिया।
नवाए उर्दू नवीं जमात के लिए उर्दू की दरसी किताब।
सफ़ा नंबर एक,
हिस्सा नस्र।
सफ़ा नंबर दो,
इंशाइया।
अंग्रेज़ी में इंशाइया और मज़मून दोनों के लिए एसे की इस्तिलाह राइज है। इंशाइया अदीब की ज़हनी रो और अदबी असलूब का आईनादार होता है। इंशाइया निगार ज़िंदगी की आम या ख़ास बात या कैफियत को अपनी अफ्ताद तबा, इल्मियत और शगुफ्ता निगारी से पुरलुत्फ़ अंदाज में बयान कर देता है।
सफ़ा नंबर तीन।
इब्तिदा में तमसीली इंशाइये भी लिखे गए। इन्हें रमज़िए या एलेग्री कहा जाता है। इनकी बेहतरीन मिसाल मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब नैरंग ख़याल है। सर सैयद, शिबली, हाली और ख्वाजा हसन निज़ामी से लेकर नियाज़ फ़तेहपुरी, सैयद आबिद हुसैन, ख्वाजा ग़ुलाम सैयदैन, मोहम्मद मुजीब, रशीद अहमद सिद्दीकी और इनके बाद के लिखने वालों की बाज़ तहरीरें इंशाइया भी कही जा सकती हैं और मज़मून भी। कन्हैया लाल कपूर, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी, यूसुफ नाजिम, वज़ीर आगा और मुज्तबा हुसैन वग़ैरह हमारे ज़माने के मुमताज़ इंशाइया निगार हैं।
सफ़ा नंबर चार, तारुफ़ मुसन्निफ़। सर सैयद अहमद ख़ां, सन 1817 से लेकर अठारह सौ अट्ठानवे तक।
सैयद अहमद खां दिल्ली में पैदा हुए। सैयद अहमद ने अपने ज़माने के अहले कमाल से फैज़ हासिल किया। अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में उन्होंने अंग्रेज़ी सरकार की मुलाजमत इख्तियार की और मुख्तलिफ़ मकामात पर काम किया। अठारह सौ बासठ ईस्वी में जब वो गाज़ीपुर में थे, उन्होंने एक अंजुमन साइंटिफिक सोसाइटी के नाम से बनाई। इस अंजुमन का मकसद ये था कि मुख्तलिफ़ उलूम, ख़ासकर साइंस के उलूम का मुताला किया जाए और इन उलूम को हिंदुस्तानियों में आम किया जाए। अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में सैयद अहमद ख़ान एक साल के लिए इंग्लिस्तान गए। वापस आकर उन्होंने अंग्रेज़ी के इल्मी और समाजी रिसालों की तर्ज पर अपना एक रिसाला तहज़ीबुल अखलाक निकालना शुरू किया।
इंग्लिस्तान से वापस आकर सैयद अहमद ख़ां ने अलीगढ़ में 1875 ईस्वी में एक स्कूल खोला। ये स्कूल 1878 ईस्वी में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज और फिर 1920 ईस्वी में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की शक्ल में हिंदुस्तान का एक नुमायाँ तालीमी इदारा बन गया।
अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में सैयद अहमद ख़ान को सर का खिताब मिला, इसलिए लोग उन्हें सर सैयद के नाम से जानते हैं। सर सैयद आखिर उम्र तक कौमी काम, कॉलेज की देखभाल और तसनीफ़ व तालीफ़ में मशगूल रहे। उनकी मुतअद्दिद तसानीफ़ में आसारुस सनादीद, असबाब बगावत हिंद और सरकशी ज़िला बिजनौर ख़ास तौर पर अहमियत रखती हैं। इनके मज़ामीन कई जिल्दों में मजलिस तरक्की अदब लाहौर से शाये हुए हैं। इनमें साइंस, फ़लसफ़ा, मज़हब और तारीख़ से मुताल्लिक़ मज़ामीन हैं।
सफ़ा नंबर चार, सर सैयद अहमद ख़ां, सन 1817 से लेकर अठारह सौ अट्ठानवे तक।
सैयद अहमद ख़ां दिल्ली में पैदा हुए। सैयद अहमद ने अपने ज़माने के अहले कमाल से फैज़ हासिल किया। अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में उन्होंने अंग्रेज़ी सरकार की मुलाजमत इख्तियार की और मुख्तलिफ़ मकामात पर काम किया।
अठारह ईस्वी में जब वो गाजीपुर में थे, उन्होंने एक अंजुमन साइंटिफिक सोसाइटी के नाम से बनाई। इस अंजुमन का मकसद ये था कि मुख्तलिफ़ उलूम, ख़ासकर साइंस के उलूम का मुताला किया जाए और इन उलूम को हिंदुस्तानियों में आम किया जाए। अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में सैयद अहमद ख़ान एक साल के लिए इंग्लिस्तान गए। वापस आकर उन्होंने अंग्रेज़ी के इल्मी और समाजी रिसालों की तर्ज पर अपना एक रिसाला तहज़ीबुल अखलाक निकालना शुरू किया।
इंग्लिस्तान से वापस आकर सैयद अहमद खां ने अलीगढ़ में 1875 ईस्वी में एक स्कूल खोला। ये स्कूल 1878 ईस्वी में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज और फिर 1920 ईस्वी में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की शक्ल में हिंदुस्तान का एक नुमायां तालीमी इदारा बन गया।
अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में सैयद अहमद ख़ान को सर का खिताब मिला, इसलिए लोग उन्हें सर सैयद के नाम से जानते हैं। सर सैयद आखिर उम्र तक कौमी काम, कॉलेज की देखभाल और तसनीफ़ व तालीफ़ में मशगूल रहे। उनकी मुतअद्दिद तसानीफ़ में आसारुस सनादीद, असबाब बगावत हिंद और सरकशी ज़िला बिजनौर ख़ास तौर पर अहमियत रखती हैं। इनके मज़ामीन कई जिल्दों में मजलिस तरक्की अदब लाहौर से शाये हुए हैं। इनमें साइंस, फ़लसफ़ा, मज़हब और तारीख़ से मुताल्लिक़ मज़ामीन हैं।
सफ़ा नंबर छः। Guzra Hua Zamana. मुसन्निफ सर सैयद अहमद खां।
बरस की आखिर रात को एक बुढ़ा अपने अंधेरे घर में अकेला बैठा है। रात भी डरावनी और अंधेरी है। घटा छा रही है। बिजली तड़प तड़प कर कड़कती है। आंधी बड़े ज़ोर से चलती है। दिल कांपता है और दम घबराता है। बुढ़ा निहायत गमगीन है, मगर उसका गम ना अंधेरे घर पर है, ना अकेलेपन पर, और ना अंधेरी रात और बिजली की कड़क और आंधी की गूंज पर, और ना बरस की आखिर रात पर। वो अपने पिछले जमाने को याद करता है और जितना ज़्यादा याद आता है, उतना ही ज़्यादा उसका गम बढ़ता है। हाथों से ढके हुए मुँह पर आँखों से आँसू भी बहे चले जाते हैं।
पिछला जमाना उसकी आँखों के सामने फिरता है। अपना लड़कपन उसको याद आता है, जबकि उसको किसी चीज़ का गम और किसी बात की फ़िक्र दिल में न थी। रुपये, अशर्फी के बदले रेवड़ी और मिठाई अच्छी लगती थी। सारा घर, माँ-बाप, भाई-बहन उसको प्यार करते थे। पढ़ने के लिए छुट्टी का वक्त जल्द आने की खुशी में किताबें बगल में लिए मकतब में चला जाता था। मकतब का ख्याल आते ही उसको अपने हम मकतब याद आते थे। वो ज़्यादा गमगीन होता था और बेइख्तियार चिल्ला उठता था।
हाय वक्त, हाय वक्त, गुजरे हुए जमाने, अफसोस कि मैंने तुझे बहुत देर में याद किया। फिर वो अपनी जवानी का जमाना याद करता था। अपना सुर्ख सफ़ेद चेहरा, सुडोल डील, भरभरा बदन, रसीली आँखें, मोती की लड़ी से दांत, उमंग में भरा हुआ दिल, जज्बाते इंसानी के जोशों की खुशी उसे याद आती थी। उसकी आँखों में अंधेरा छाए हुए जमाने में माँ-बाप जो नसीहत करते थे, नेकी और खुदा परस्ती की बात बताते थे और ये कहता था, "हाँ, अभी बहुत वक्त है। और बुढ़ापे के आने का कभी ख्याल भी ना करता था। उसको याद आता था और अफसोस करता था कि क्या अच्छा होता अगर जब ही मैं उस वक्त का ख्याल करता और खुदा परस्ती और नेकी से अपने दिल को संवारता और मौत के लिए तैयार रहता। आह, वक्त गुजर गया। आह, वक्त गुजर गया। अब पछताए क्या होता है। अफसोस, मैंने आप अपने तई हमेशा ये कहकर बर्बाद कर दिया कि अभी वक्त बहुत है।
सफ़ा नंबर सात। ये कहकर वो अपनी जगह से उठा और टटोल टटोल कर खिड़की तक आया। खिड़की खोली, देखा कि रात वैसी ही डरावनी है। अंधेरी घटा छा रही है। बिजली की कड़क से दिल फटा जाता है। हौलनाक आंधी चल रही है। दरख्तों के पत्ते उड़ते हैं और टहने टूटते हैं। तब वो चिल्लाकर बोला,
हाय हाय मेरी गुजरी हुई ज़िंदगी भी ऐसी ही डरावनी है जैसी ये रात।
ये कहकर फिर अपनी जगह आ बैठा।
इतने में उसको अपने माँ-बाप, भाई-बहन, दोस्त आशना याद आए, जिनकी हड्डियाँ कब्रों में गलकर खाक हो चुकी थीं। माँ गोया मोहब्बत से उसको छाती से लगाए, आँखों में आँसू भरे खड़ी है। ये कहती हुई कि हाय बेटा, वक्त गुजर गया। बाप का नूरानी चेहरा उसके सामने है और उसमें से ये आवाज़ आती है कि क्यों बेटा, हम तुम्हारे ही भले के लिए ना कहते थे। भाई बहन दांतों में उंगली दिए हुए खामोश हैं और उनकी आँखों से आंसुओं की लड़ी जारी है। दोस्त आशना सब गमगीन खड़े हैं और कहते हैं कि अब हम क्या कर सकते हैं।
ऐसी हालत में उसको अपनी वो बातें याद आती थीं जो उसने निहायत बेपरवाही और बेमुरव्वती और कज खल्की से अपने माँ-बाप, भाई-बहन, दोस्त आशना के साथ बरती थीं। माँ को रंजीदा रखना, बाप को नाराज़ करना, भाई-बहन से बेमुरव्वत रहना, दोस्त आशना के साथ हमदर्दी ना करना याद आता था। और उस पर उन गली हड्डियों में से ऐसी मोहब्बत का देखना उसके दिल को पाश-पाश करता था। उसका दम छाती में घुट जाता था और ये कहकर चिल्ला उठता था कि हाय वक्त निकल गया, हाय वक्त निकल गया, अब क्यों कर उसका बदला हो।
वो घबराकर फिर खिड़की की तरफ़ दौड़ा और टकराता, लड़खड़ाता खिड़की तक पहुँचा। उसको खोला और देखा कि हवा कुछ ठहरी है और बिजली की कड़क कुछ थमी है, पर रात वैसी ही अंधेरी है। उसकी घबराहट कुछ कम हुई और फिर वो अपनी जगह आ बैठा।
सफ़ा नंबर आठ। इतने में उसको अपना अधेड़पन याद आया, जिसमें कि ना वो जवानी रहती थी और ना वो जवानी का जोबन, ना वो दिल रहा था और ना दिल के वलवलों का जोश। उसने अपनी उस नेकी के ज़माने को याद किया जिसमें वो बनिस्बत बदी के नेकी की तरफ़ ज़्यादा मायल था।
वो अपना रोज़ा रखना, नमाजें पढ़नी, हज करना, ज़कात देनी, भूखों को खाना खिलाना, मस्जिदें और कुएँ बनवाना याद कर अपने दिल को तसल्ली देता था। फ़कीरों और दुर्वेशों को जिनकी खिदमत की थी, अपने पीरों की जिनसे बैत की थी, अपनी मदद को पुकारता था, मगर दिल की बेकरारी नहीं जाती थी। वो देखता था कि उसके ज़ाती आमाल का इसी तक खात्मा है। भूखे फिर वैसे ही भूखे हैं। मस्जिदें टूट कर या तो खंडर हैं और या फिर वैसी ही जंगल हैं। कुएँ अंधे पड़े हैं। ना पीर और ना फ़कीर, कोई उसकी आवाज़ नहीं सुनता और ना मदद करता है। उसका दिल फिर घबराता है और सोचता है कि मैंने क्या किया जो तमाम फ़ानी चीज़ों पर दिल लगाया। ये पिछली समझ पहले ही क्यों ना सूझी। अब कुछ बस नहीं चलता और फिर ये कहकर चिल्ला उठा,
हाय वक्त, हाय वक्त, मैंने तुझको क्यों खो दिया? वो घबराकर फिर खिड़की की तरफ़ दौड़ा। उसके पट खोले तो देखा कि आसमान साफ़ है। आंधी थम गई है, घटा खुल गई है, तारे निकल आए हैं। उनकी चमक से अंधेरा अभी कुछ कम हो गया है। वो दिल बहलाने के लिए तारों भरी रात को देख रहा था कि यकायक उसको आसमान के बीच में एक रोशनी दिखाई दी और उसमें एक खूबसूरत दुल्हन नज़र आई। उसने टकटकी बांधे उसे देखना शुरू किया। ज्यों-ज्यों वो उसे देखता था, वो करीब होती जाती थी। यहाँ तक कि वो उसके बहुत पास आ गई। वो उसके हुस्नो जमाल को देखकर हैरान हो गया और निहायत पाक दिल और मोहब्बत के लहजे से पूछा कि तुम कौन हो? वो बोली,
मैं मैं हमेशा ज़िंदा रहने वाली नेकी हूँ।
उसने पूछा कि तुम्हारी तस्खीर का भी कोई अमल है? वो बोली,
हाँ है, निहायत आसान, पर बहुत मुश्किल। जो कोई खुदा के फ़र्ज़ उस बदवी की तरह जिसने कहा कि वलला ला अज़ियत वला अनक़स, अदा कर कर इंसान की भलाई और उसकी बेहतरी में सही करे, उसकी मैं मुस्खर होती हूँ।
दुनिया में कोई चीज़ हमेशा रहने वाली नहीं है। इंसान ही ऐसी चीज़ है जो आखिर तक रहेगा। बस जो भलाई के इंसान की बेहतरी के लिए की जाती है, वही नस्ल दर नस्ल आखिर तक चली आती है। नमाज़, रोज़ा, हज, ज़कात इसी तक ख़त्म हो जाता है। इसकी मौत इन सब चीज़ों को ख़त्म कर देती है। मादी चीज़ें भी चंद रोज़ में फना हो जाती हैं, मगर इंसान की भलाई आखिर तक जारी रहती है। मैं तमाम इंसानों की रूह हूँ। जो मुझको तस्ख़ीर करना चाहे, इंसान की भलाई में कोशिश करे, कम से कम अपनी कौम की भलाई में तो दिलो जानो माल से साई हो।
ये कहकर वो दुल्हन गायब हो गई और बुढ़ा फिर अपनी जगह आ बैठा। अब फिर उसने अपना पिछला जमाना याद किया और देखा कि उसने अपनी पचपन बरस की उम्र में कोई काम भी इंसान की भलाई और कम से कम अपनी कौमी भलाई का नहीं किया था। उसके तमाम काम जाती गरज पर मबनी थे। नेक काम जो किए थे, सवाब की लालच और गोया खुदा को रिश्वत देने की नज़र से किए थे। खास कौमी भलाई की खालिस नीयत से कुछ भी नहीं किया था।
सफ़ा नंबर नौ। अपना हाल सोचकर वो इस दिल फरेब दुल्हन के मिलने से मायूस हुआ। अपना आखिर ज़माना देखकर आइंदा करने की भी कुछ उम्मीद ना पाई। तब तो निहायत मायूसी की हालत में बेकरार होकर चिल्ला उठा।
हाय वक्त, हाय वक्त, क्या फिर तुझे मैं बुला सकता हूँ? हाय, मैं दस हज़ार दीनारे देता, अगर वक्त फिर आता और मैं जवान हो सकता।
ये कहकर उसने एक आह सर्द भरी और बेहोश हो गया।
थोड़ी देर न गुजरी थी कि उसके कानों में मीठी मीठी बातों की आवाज़ आने लगी। उसकी प्यारी माँ उसके पास आ खड़ी हुई। उसको गले लगाकर उसकी बब्बी ली। उसका बाप उसको दिखाई दिया। छोटे छोटे भाई बहन उसके गिर्द आ खड़े हुए। माँ ने कहा,
बेटा, क्यों बरस के बरस दिन रोता है? क्यों तू बेकरार है?
किस लिए तेरी हिचकी बंध गई है? उठ, मुँह हाथ धो, कपड़े पहन, नौ रोज की खुशी मना। तेरे भाई बहन तेरे मुंतजिर खड़े हैं।
तब वो लड़का जागा और समझा कि मैंने ख्वाब देखा और ख्वाब में बुढ़ा हो गया था। उसने अपना सारा ख्वाब अपनी माँ से कहा। उसने सुनकर उसको जवाब दिया,
बेटा, बस तू ऐसा मत कर जैसा कि उस पशेमान बुढ़े ने किया, बल्कि ऐसा कर जैसा तेरी दुल्हन ने तुझसे कहा। सफ़ा नंबर दस।
ये सुनकर वो लड़का पलंग पर से कूद पड़ा और निहायत खुशी से पुकारा, ओ, यही मेरी ज़िंदगी का पहला दिन है। मैं कभी उस बुढ़े की तरह ना पछताऊँगा और ज़रूर उस दुल्हन को ब्याहूँगा जिसने ऐसा खूबसूरत अपना चेहरा मुझको दिखलाया और हमेशा ज़िंदा रहने वाली नेकी अपना नाम बतलाया। ओ खुदा, ओ खुदा, तू मेरी मदद कर। आमीन। बस, ऐ मेरे प्यारे नौजवान हमवतनों और ऐ मेरी कौम के बच्चों, अपनी कौम की भलाई पर कोशिश करो ताकि आखिर वक्त में उस बुढ़े की तरह ना पछताओ। हमारा जमाना तो आखिर है। अब खुदा से ये दुआ है कि कोई नौजवान उठे और अपनी कौम की भलाई में कोशिश करे। आमीन। सर सैयद अहमद खां।
सफ़ा नंबर ग्यारह, मश्क। लफ्ज़ मानी। मकतब,
मदरसा।
कज खुल्की,
मिजाज का कड़वापन, रूखापन।
बैत करना,
मुरीद बनना, अतात का अहद लेना,
तस्खीर,
काबू में करना, फतेह करना।
बदवी,
अरब के वो बाशिंदे जो घर नहीं बनाते, रेगिस्तानों में रहते हैं और ज़्यादातर ज़िंदगी ऊंटों पर या खेमे में गुजारते हैं।
वल्लाह ला अज़ियद वला अनक़स,
एक अरबी फ़ुकरा, खुदा की कसम, ना मैं ज़्यादा करूँगा और ना कम।
सई।
कोशिश।
साई,
कोशिश करने वाला,
मबनी,
मुनहसर,
पशेमान।
शर्मिंदा, पछताने वाला।
सफ़ा नंबर बारह, अमली काम, गौर करने की बात।
सर सैयद अपने ज़माने के मुफक्किर और मुसल्लह थे। उनकी नस्र में वही संजीदगी, वज़न और वक़ार है जो उनके किरदार में था।
इस मजमून में सर सैयद का असलूब बड़ा अफसानवी है। आखिरी इक़्तिबास से क़ब्ल ये अंदाज़ा ही नहीं होता कि सर सैयद की कहानी का हीरो कोई बूढ़ा नहीं बल्कि एक कम उम्र लड़का है।
सर सैयद वक्त की अहमियत को अच्छी तरह समझते थे और अपनी तहरीरों के ज़रिए वो कौम के नौजवानों को वक्त की कद्र कीमत का एहसास दिलाते रहते थे।
सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर एक,
बूढ़ा अपनी जवानी के ज़माने को किन लफ्ज़ों में याद करता है?
सवाल नंबर दो,
सर सैयद ने बरस की आखिर रात का ज़िक्र किस तरह किया है?
सवाल नंबर तीन,
बूढ़े को जो खूबसूरत दुल्हन नज़र आई, उससे मुसन्निफ की क्या मुराद है?
सवाल नंबर चार,
माँ ने लड़के को क्या नसीहत की?
सवाल नंबर पाँच,
लड़के ने क्या अहद किया?
सवाल नंबर छः।
आखिरी पैराग्राफ में सर सैयद ने कौम के नौजवानों को क्या नसीहत की है?
सबक की बुलंद ख्वानी कीजिए।
मजमून में नेकी बदी, आसान मुश्किल जैसे मुतज़ाद अल्फाज एक साथ इस्तेमाल किए गए हैं। आप उसी तरह के कुछ मुतज़ाद अल्फाज सोच कर लिखिए।
मुंदरजा ज़ैल मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। दिल पाश पाश होना, हिचकी बंधना, टकटकी बांध कर देखना।
मुंदरजा ज़ैल लफ्ज़ों में से मुज़क्कर और मुअन्नस अलग अलग कीजिए। अंधेरा, ज़िंदगी, आशना, जोबन, खिड़की, घटा, बिजली, बादल।
नवाए उर्दू भाग एक का पहला सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक दो आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T.